नमस्कार, मैं हूं Manoj Tibrewal Aakash. Ek Mulaqat में आज हमारे साथ हैं भारत सरकार के कपड़ा मंत्री डॉक्टर K.S. Rao जी। आंध्र प्रदेश के एलुरु संसदीय सीट से 5 बार लोकसभा के सदस्य रहे डॉक्टर K.S. Rao जी आंध्र प्रदेश के जाने माने चेहरे हैं। आज हम इनसे तमाम सवालों पर बातचीत करेंगे। डॉक्टर राव, आपका स्वागत है दूरदर्शन की इस खास पड़ताल Ek Mulaqat में। आप Textiles Minister हैं, कपड़ा मंत्री हैं देश के, आपकी क्या प्रायोरिटीज है?
पहले कपड़ा बनाना बोले तो कॉटन रेज करना है, तो वो कॉटन ग्रोअर है ना, वो कॉटन ग्रोअर का इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा रहना है। तो आजकल वो रेट फ्लक्चुएशन होने के बाद वो थोड़ी खेतीदार कॉटन बनने वाला वो सुसाइड भी कर रहा है, क्योंकि उनका रेट अच्छा नहीं है बोल के। तो अभी पहले उनको देखना है, उनको देखने बोले तो अभी average cotton yield per hectare 540 54 KG है, तो ये बढ़ाना है। ये 1000 कर सकता है, बहुत आसान से कर सकता है। हमारा साइंटिस्ट उतना कॉम्पिटेंट है, कॉम्पिटेंट है, वो तो तैयार है, रेडी, वो डबल करने के वास्ते। अगर ये डबल करना करा समझो तो कॉटन ग्रोअर को डबल पैसा मिलेगा, वो खेती थोड़ा अच्छा रहेगा। बाद में हैंडलूम वीवर्स है, हैंडलूम वीवर्स कितने साल से, हज़ारों साल से हमारे कंट्री में इतना पॉपुलर है, वो स्किल्स उतना अच्छा है। एक साड़ी वो, वो दिन में बना, एक मैच बॉक्स में रख दिया, उतना स्किल्ड आदमी है हमारा हैंडलूम वीवर्स। मगर अभी मिल सेक्टर आने के बाद वो कंपटीशन नहीं कर सकता है, उसके वास्ते उतना जीवन बहुत दुर्बल हो गया। तो उसके वास्ते पहले उनको क्या करना है देख रहा हूँ हम अभी। उसके वास्ते हमारा राहुल गांधी भी देखा, उनका लाइफ कैसा है देख के जो लोन लिया था उनका वो वेव ऑफ कर रहा है पूरा लोन, जो भी आउटस्टैंडिंग है पूरा वेव ऑफ कर रहा है, उसके मिट्टी नहीं ले रहा है, पूरा मिट्टी नहीं ले रहा है, तो ऐसा उनको मदद दे रहा है। बाद में स्पिनिंग रहता है, स्पिनिंग हमारा आदमी बहुत अच्छा कर रहा है, हमारा इंडस्ट्री भी स्पिनिंग बहुत अच्छा चल रहा है। बाद में वीविंग कम चल रहा है। वीविंग में क्या हो गए, बहुत पुराना मशीन्स है, उसका कैपेसिटी बहुत कम है और वो ऑब्सोलीट भी हो गया। उसके वास्ते गवर्नमेंट अभी उसके कंसंट्रेशन करके थर्टी परसेंट सब्सिडी दे रहा है पावर लूम रखने के वास्ते। तो अगर ये पावर लूम लाया, पावर लूम शटललेस पावर लूम रखा तो चार बार चार बार इंक्रीज हो जाएगा उनका प्रोडक्शन, तो फिर भी वो कॉस्ट भी कम हो जाएगा। तो ऐसा हमारा एवरेज कंजम्पशन ऑफ क्लॉथ अभी कंट्री में चालीस दो फोर्टी टू स्क्वायर मीटर्स है, वो डबल कर सकता है। तो उसके वास्ते हम cotton grower, handloom weaver, then spinner, weaver, बाद में गारमेंट्स बनने में शर्ट्स वगैरह, वो डेवलप्ड कंट्रीज़ में वेजेस बहुत ज़्यादा है, हमारा कंट्री में वेजेस कम है। तो जो हमारा गारमेंट्स बनता है इंटरनेशनल मार्केट में बहुत कंपटीशन में चलता है। तो उसको अगर तकलीफ़ क्या हो गया, हमारा टेस्ट अलग है, वो European countries, America, other countries का टेस्ट अलग है। हम सीधा शर्ट बनता है तो उनको फैशन होना, तो हम फैशन में कंसंट्रेट कर रहे हैं। National Institute of Foreign Design बोल के, फैशन डिज़ाइन बोल के रखा था और बहुत जवान उनको ट्रेनिंग दे रहा है। वो उतना इंटेलिजेंट है, <clears throat> जहाँ पेरिस में पॉपुलर है फैशन डिज़ाइन में, हमारे इंडियन डिज़ाइनर्स, क्लॉथ डिज़ाइनर्स उससे भी बढ़कर बहुत फैशन बन रहा है। तो ऐसा फैशन डिज़ाइन में और क्लॉथ डिज़ाइन में सब हमारा प्रोग्रेस है। मगर आज वर्ल्ड में, ग्लोब में हमारा कंट्री सेकंड रैंक है, कॉटन ग्रोइंग में भी, स्पिनिंग, वीविंग और गारमेंट्स में भी। चाइना बहुत नंबर वन हो गया। तो अभी चाइना में वेजेस बढ़ रहा है, तो चाइना वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री से बाजू जा रहा है। तो हम हमारा टेक्सटाइल इंडस्ट्री को अभी गोल्डन एरा है, तो हम बहुत लोगों को बोल रहे हैं अभी अच्छा टाइम है टेक्सटाइल इंडस्ट्री को, आप इन्वेस्टमेंट बढ़ के नंबर वन बनना था दस पंद्रह साल में। तो ऐसा ये टेक्सटाइल इंडस्ट्री गारमेंट्स को एंकरेज कर रहा है, वीविंग को एंकरेज कर रहा है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री को बहुत ये इंसेंटिव्स भी दे रहा है। चार परसेंट से इंटरेस्ट सबवेंशन छः परसेंट कर दिया, पंद्रह परसेंट से दस परसेंट से पंद्रह परसेंट सब्सिडी कर दिया, तो ट्वेंटी परसेंट मार्जिन मनी से थर्टी परसेंट कर दिया। तो अभी वो ऐसा इंसेंटिव दे के टेक्सटाइल इंडस्ट्री में, ग्लोब में, दुनिया में हम ये नंबर वन बनना चाह रहे हैं।
जब आप Textiles Minister बने थे तब आपके सामने चैलेंज क्या था सबसे बड़ा?
सबसे बड़ा ये है एक्सपोर्ट्स बढ़ना बढ़ाना। पहले साल 33 बिलियन एक्सपोर्ट्स किया था। अभी मालूम है आपको हमारे कंट्री में करंट अकाउंट डेफिसिट बहुत बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। करंट अकाउंट डेफिसिट बोले तो हमारा एक्सपोर्ट्स बहुत कम है, इंपोर्ट्स ज़्यादा है। डिफरेंस है 150 120 बिलियन डॉलर्स, बोले तो छः लाख करोड़, छः लाख करोड़। तो फॉरेन करेंसी बहुत तकलीफ आ गया, तो रुपये वैल्यू कम हो गया, तो वो सब हमारा नुकसान है। तो उसके वास्ते एक्सपोर्ट्स भी बढ़ना है। मैं चार्ज देने के बाद वो टारगेट 33 बिलियन से सब एक्सपोर्टर्स को बुला के, weaving exporter, cloth exporter, garment exporter, सबको बुला के, यार्न एक्सपोर्टर, कॉटन एक्सपोर्टर, सबको बुला के, नहीं नहीं अच्छा नहीं है, ये बढ़ना है, ये टारगेट 33 से 36 नहीं है, आप 43 बिलियन करना है, उसको क्या करना है बोलिए, आपका प्रॉब्लम्स क्या है, हम वो सॉल्व करेगा, जो भी प्रॉब्लम्स आप बोलो हम सॉल्व करेगा। वो आप आपकी तरफ से प्रोडक्शन बढ़ा के, कंपटीशन बढ़ा के और फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग बढ़ना बोल के बोल दिया। वो सब एग्री किया था। अभी 33 लास्ट ईयर से 43 बनने का हम तैयार हो रहे हैं, 30% इंक्रीज। आपको मालूम है आज मैन्युफैक्चरिंग ग्रोथ कंट्री में 1.5 है, 1.5 हम उनको टारगेट दिया 30% ग्रोथ।
आपको लगता है कि आने वाले समय में एक्सपोर्ट के मामले में भारत चीन से मुकाबला कर पाएगा?
कॉटन में तो कर सकता है, ये टेक्सटाइल में कर सकता है। और उसका उधर इधर एक फ़र्क क्या है, उधर हायर एंड फायर है, इधर हायर एंड फायर नहीं है, जॉब सिक्योरिटी है। उन्होंने गवर्नमेंट से डरता है, काम करता है सीधा अच्छे तरफ से, इधर काम करने में डर नहीं है, तो आउटपुट ज़्यादा हो गया। और सबसे बा, बड़ा बात है हमारा आदमी स्किल नहीं है, लोग तो ज़्यादा है, स्किल नहीं है। उसके वास्ते हम कंसंट्रेट कर रहे हैं, हर एक आदमी को ट्रेनिंग दे के वो बहुत अच्छा ट्रेन पर्सन लगा के बन के वो प्रोडक्शन, उन प्रोडक्टिव कैपेसिटी इंक्रीज करने का हम तैयार है। हमारा मिनिस्ट्री में ये ट्वेल्थ प्लान में 1900 करोड़ खाली स्किल इम्प्रूवमेंट करके वास्ते लगाया था और उससे ज़्यादा भी करने का तैयार है। हम ये मिशन में काम कर रहे हैं, उनको स्किल्स देने का, प्रोडक्शन बढ़ेगा और कॉम्पिटिटिव बढ़े जाएगा। हम चाइना से कंपटीशन में और थोड़ा आगे चलेगा।
जब आप Textiles Minister बने, इसके बाद देश के तमाम बड़े टेक्सटाइल इंडस्ट्रियलिस्ट आपसे आकर मिले, क्या अपनी प्रॉब्लम बताई उन लोगों ने?
किधर भी जाओ, मैं पूरा कंट्री जाके आया हूँ, सब लोग आप बोलो एवरी स्टेट गया हूँ ये तीन चार महीने में जाके क्या किया, सबसे इंटरेक्ट किया, ग्रोअर्स से इंटरेक्ट किया, वीवर्स से इंटरेक्ट किया, हैंडलूम वीवर्स से इंटरेक्ट किया, स्पिनिंग, जिनिंग, एक्सपोर्टर्स, गारमेंटर्स, सबसे बात कर से क्या बोला था, दो मेन प्रॉब्लम उनका है, एक तो स्किल पीपल कम है, तो मैं बोला गवर्नमेंट पैसा दे देंगे, आप स्किल काम ले लो, अब आपके पास मशीन है, आपके पास बिल्डिंग है, आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर है, हम पैसे दे देंगे, ज़्यादा लोगों को आप स्किल्स दे दो, तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। दूसरा, उनको पावर प्रॉब्लम है, समवेयर फोर्टी परसेंट कट हो गया, फिफ्टी परसेंट कट, सिक्सटी परसेंट कट बोले तो उनका एफिशिएंसी कम हो गया, तो प्रोडक्शन में कॉम्पिटेंट नहीं आ रहा है, एफिशिएंसी कम हो गया। तो उसके वास्ते हम बोला था आपके वास्ते अलग पावर जनरेशन करने के वास्ते हम मदद दे देंगे, आपको पावर पावर जनरेशन में आप आप आधा करो इन्वेस्टमेंट, हम गवर्नमेंट से बोलेगा आधा करेंगे, दोनों मिलके पावर पावर शॉर्टेज नहीं होना था बोल के बोला था, वो भी हो गया। तीसरा, स्मॉल स्मॉल थिंग्स, वो एक्सपोर्ट कर रहा है समझो, वो ये कस्टम कस्टम्स में twenty four into seven hours नहीं काम कर रहा है वो लोग, सैटरडे संडे नहीं होगा, नहीं तो ट्वेंटी फोर आवर्स नहीं होगा। वो फाइनेंस मिनिस्टर से बोला, वो मिनिस्टर से भी बात किया, वो अभी ट्वेंटी फोर आवर्स सात डेज वीक में काम कर रहा है, तो डिले नहीं हो रहा है। ऐसा ही क्वारंटाइन बोल के एक तकलीफ है उनको, वो एग्रीकल्चर मिनिस्टर से बात किया शरद पवार से, वो भी आर्डर दे दिया, अभी वो प्रॉब्लम भी हो गया। तो ऐसा जो भी प्रॉब्लम्स है उनको वो सब हमारा हम अटेंड कर रहे हैं मिनिस्ट्री में, वो आसान हो गया, हम बढ़ जाएंगे।
टेक्सटाइल मार्केट में प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए क्या कुछ किया जाना चाहिए?
टेक्सटाइल प्रोडक्शन बढ़ने के वास्ते ये जो पुराना लूम्स है वो निकाल के नया शटललेस लूम्स ला के रखना था, वो हम कर रहे हैं, वो हो जाएगा। कॉटन ग्रोइंग में ये अभी ये जो पर एकड़ यील्ड कम है वो भी बढ़ाना है, हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट को पैसा दे रहे हैं, वो एंकरेज कर रहे हैं। आईसीआर टेक्सटाइल मिनिस्ट्री दोनों मिलके रिसर्च बढ़ा के वो प्रोडक्शन ज़्यादा करेगा, वो भी सॉल्व हो जाएगा। और स्किल डेवलपमेंट में तकलीफ है, वो स्किल डेवलपमेंट हम इंटरेस्ट लिया। सो ऐसा सब प्रॉब्लम सॉल्व करके प्रोडक्शन बढ़ रहे, तो तीन चार साल में हम बहुत डबल ट्रिपल हो जाएगा।
अब कुछ राजनीतिक बातें करेंगे।
क्या बोलिए,
ऐसा सुनने में आ रहा है कि हैदराबाद को यूनियन टेरिटरी बनाने की कोशिश चल रही है, क्या यह सच्चाई है?
प्रॉब्लम क्या है, आप तमिलनाडु ले लीजिए, तमिलनाडु में चेन्नई बहुत डेवलप्ड हो गया। चेन्नई एक नहीं, मदुरई है, कोयम्बतूर है, ईरोड है, तिरुपुर है, त्रिचनापल्ली है, बोले तो बहुत सिटीज उधर डेवलप हो गया। मगर आंध्र प्रदेश में क्या गया, पूरा डेवलपमेंट हैदराबाद हैदराबाद बाजू हो गया, कंप्लीट डेवलपमेंट। 450 इंस्टीट्यूशंस खाली हैदराबाद में है। पूरा IT 55,000 crores production IT Hyderabad में है। वर्ल्ड में कंपटीशन करने के तैयार है drugs and pharmaceuticals company Hyderabad में है, वो भी ऐसा हजारों करोड़ वो प्रोड्यूस कर रहे हैं। टूरिस्ट इंडस्ट्री उधर है, फिल्म इंडस्ट्री पूरा है, हेल्थ केयर आपको मालूम नहीं है, बॉम्बे से, चेन्नई से, सब जगह से सस्ते में हैदराबाद में हॉस्पिटल्स है, हार्ट सर्जरी, जो हार्ट सर्जरी को अमेरिका में थर्टी लैक्स खर्च होता है, तीस लाख, हमारा हैदराबाद में एक लाख में हाउस बाईपास सर्जरी कर रहा है। तो बोले तो सब फैसिलिटीज हैदराबाद में है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशन उतना पॉपुलर है, उतना अच्छा एजुकेशन मिल रहा है हैदराबाद में। तो बोले तो आज सिक्सटी इयर्स के बाद अब ये हैदराबाद आपका नहीं है बोल के ये कोस्टल डिस्ट्रिक्ट वाले को रायलसीमा को बोले तो कैसा रहता उनको, दुख दुख बहुत दर्द है। तो उसके वास्ते हम क्या बोला था, हैदराबाद को यूनियन टेरिटरी बनाओ, नहीं तो यूनियन टेरिटरी विथ असेंबली जैसे दिल्ली है वैसा बनाओ। दस साल बस है, ये दस साल में वो बाकी स्टेट में <clears throat> नया कैपिटल बना के, नया इंफ्रास्ट्रक्चर बना के बाद में वो पूरा हैदराबाद उनको ले लो बोलो, उसमें तकलीफ क्या है, तकलीफ नहीं है। तो दूसरा बात, कर्नूल अनंतपुर बोल के दो डिस्ट्रिक्ट हैदराबाद को नज़दीक में है रायलसीमा में, वो 92% विलेजेस गांव वाले वो रेजोल्यूशन यूनानिमस बना के दिया, हम तेलंगाना में जाएगा, वो एक्सेप्ट करो दो डिस्ट्रिक्ट। सो वो भी बहुत पुअर डिस्ट्रिक्ट्स है, पूरा कंट्री में दो डिस्ट्रिक्ट्स बहुत ड्राट अफेक्टेड है, राजस्थान में जैसलमेर और आंध्रा में अनंतपुर डिस्ट्रिक्ट। तो वो हैदराबाद से मिल गए तो क्या होता है, हैदराबाद में जो डेवलपमेंट वो एंजॉय कर सकता है, तो उसके वास्ते वो एक्सेप्ट करो बोला। तीसरी बात है, भद्राचलम डिवीजन बोल के एक जिला में एक डिवीजन बोले तो वन फोर्थ डिस्ट्रिक्ट, वो 1959 तक आंध्रा में पार्ट है, तो वो गोदावरी रिवर के बाजू है। तो हम क्या बोल रहे हैं, वो गोदावरी डिवीजन वापस आंध्रा को दे दो, अभी हम भी ये कंसीडर करेगा सेपरेट तेलंगाना बनने के वास्ते, ये तीनों कर दिया तो हो जाएगा बोले तो नहीं नहीं वो, वो बीच में कर रहा है, वो नहीं नहीं देंगे बोले। तो वो कौन है बोलने का, उसको कितना राइट है, हमको भी उतना राइट है हैदराबाद में, उनको कितना राइट है, हमको भी उतना राइट है। हम, हम पा-, पाँच करोड़ छः करोड़ है, वो तीन करोड़ साढ़े तीन करोड़ है। तो ये पहले वो गलत किया था सेंटर, हम तेलंगाना दे रहा है बोल के पहले बोल दिया, तो उन वो सोच रहे तेलंगाना आ गया हम कुछ भी नहीं देंगे पूरा ले लेंगे बोले। वो कैसा होता है, जस्टिस नहीं है। तो जस्टिस करा तो वो लोग भी हम इम्प्रेस कर सकता है सेपरेट तेलंगाना को।
आपकी सरकार ने तेलंगाना बनाने का निर्णय ले लिया, लेकिन इसके बावजूद जो प्रॉब्लम है वो समाप्त नहीं हुई। अभी हम संसद में देख रहे हैं आपकी पार्टी के ही कुछ संसद सदस्य गवर्नमेंट के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव कर रहे हैं, क्या यह ठीक है?
कांग्रेस वाले कांग्रेस पार्टी गवर्नमेंट के ऊपर नो कॉन्फिडेंस मोशन लाना अच्छा नहीं है।
मगर ये तेलंगाना डिवीजन के बारे में, आंध्र प्रदेश का मैटर में जो डिसीजन सीडब्ल्यूसी लिए, जो डिवीजन गवर्नमेंट में लिए, वो करेक्ट डिसीजन नहीं है। उसके वास्ते उनको दर्द है, पूरा छः करोड़ आदमी को मन में दर्द है, ये सेटल करना है।
लेकिन एक और बड़ा सवाल है कि तेलंगाना बनने के बाद जो सीमांध्र का रीजन है उसका डेवलपमेंट कैसे होगा, एक बड़ी समस्या है।
हैदराबाद जैसा टाउन बनने के वास्ते कैपिटल और 30-40 साल रहे हो जाएगा, तो उसके वास्ते गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट भी सोच के दोनों को कैसा न्याय करना है देख के डिसाइड करना है। वो सब डिसाइड होने के बाद, सब सेटलमेंट होने के बाद डिवीजन कर सकता है। डिवीजन के पहले ये करना था, नहीं है तो वो नहीं जड़ेगा, न वो अच्छा नहीं रहेगा।
अभी 2014 में आंध्र प्रदेश में स्टेट असेंबली का भी चुनाव होगा, तो क्या आपको लगता है कि जो संयुक्त आंध्र प्रदेश है उसमें क्या पोजीशन रहेगी कांग्रेस की?
आज जो चल रहा है दो तीन साल से वो अच्छा नहीं चल रहा है। पहले कांग्रेस, आंध्र प्रदेश कांग्रेस स्ट्रांग होल्ड है। एक बार 42 में 42 दिया, 42 एमपीज में 42 दिया, ये, ये टर्म पे 33 एमपीज दिया कांग्रेस, पिछले टर्म पे 29 दिया। तो ऐसा कांग्रेस वाले को, कांग्रेस स्टेट को खराब कर दिया। अभी बहुत वीक हो गया। अभी अच्छा डिसीजन लिया तो फिर रिवाइव कर सकता है।
आपको लगता है कि यूपीए थ्री दोबारा पावर में आएगी?
देखना है क्या बोल सकता है। और तीन चार साल, चार महीने हैं, चार महीने में क्या क्या होता है नहीं बोल सकता है। एक एक इंसिडेंट बस है सब चेंज करने के वास्ते।
आप पहली बार उन्नीस सौ चौरासी में एमपी बनकर दिल्ली आए थे। आपने राजीव गांधी जी के साथ भी काम किया है। राजीव जी के बारे में बताएं, क्या रही है भारत की तरक्की के मामले में उनकी सोच?
जब राजीव गांधी प्राइम मिनिस्टर बना, पहले दिन से मैं देख रहा हूँ उनका परफॉर्मेंस, एक्सेलेंट पार्लियामेंटेरियन है राजीव गांधी। वो एक्सेलेंट लीडर भी है, उनका विजन बहुत ज़्यादा है। ट्वेंटी सेंचुरी बनाएंगे बोल के, इंडिया को ट्वेंटी सेंचुरी को ले लेंगे बोल के वो बोला, तो उसमें जितना मीनिंग है, ट्वेंटी सेंचुरी में इंडिया को ले जाएंगे बोले तो वो डेवलप्ड कंट्रीज अमेरिका, यूरोप जैसा जर्मनी, जापान, वो कंट्रीज से हम कॉम्पीट करेंगे, उनको क्या करना है बोल के वो सोचा था। ये बात यह है, हमारा अभी कॉन्स्टिट्यूंसी गए तो वो पुराना पॉलिटिशियन सब बोलता है हम ये देश को इंडिपेंडेंस लाए, हम वो करा, हम ये करा बोल के। आज यूथ वो सुनने का तैयार नहीं है। आज यूथ क्या सुनता है, अभी उनको हम क्या कर रहा है, उनका फ्यूचर कैसा बन रहा है, उनको क्या एम्प्लॉयमेंट दे रहा है, उनको कैसा पैसा बनने के वास्ते क्या दे रहा है, वो सब देख रहा है। तो उसके वास्ते टेक्नोलॉजी इम्प्रूव करना है। तो वो सोचा था Rajiv Gandhi. I love him like anything, like anything. तो मिसफॉर्चून वो नहीं है हमारा। मैं मैं इक्वेशन राजीव गांधी से है। अब राजीव गांधी हो जाने के बाद थोड़ा तकलीफ हो रहा है मेरे को।
आपका संसदीय क्षेत्र है इलुरु, यहाँ के डेवलपमेंट के लिए आप किन किन योजनाओं पर काम कर रहे हैं?
मेरा कॉन्स्टिट्यूंसी एलूर है, दो दो टाइम। पहले मेरा कॉन्स्टिट्यूंसी मछलीपट्टनम है। मछलीपट्टनम में तीन बार एमपी बना, तीन तीन बार हार गया, तो आठ बार अभी इलेक्शन को गया मैं, पाँच पाँच जीता, तीन। तो दोनों क्षेत्र का आदमी मेरे को बहुत लव करता है, मैं भी लव करता हूँ। पूरा कंट्री में आप, मैं खुद बोल सकता हूँ, हर एक गांव जो गया मैं एक आदमी हूँ। हर एक गांव, हर एक गांव गया, मेरा नेचर है गांव में वो जो पूरा आदमी रहता है वो उनसे बैठ के उनका प्रॉब्लम क्या है, वो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है, उनका लाइफ में चेंज कैसा लाना है, वो सब सोच के क्या क्या करना है सब करता है। तो हमारा एग्रीकल्चरल कॉन्स्टिट्यूंसी है, एग्रीकल्चरल कॉन्स्टिट्यूंसी में वो वेटलैंड एरिया है, बोले तो अश्योर्ड इरिगेशन, कैनाल इरिगेशन। अब गोदावरी रिवर से पानी आएगा, कृष्णा रिवर से भी पानी आएगा, वो तो अच्छा है। मगर ड्राई लैंड है, वो उनको पानी नहीं है, जो अंडरग्राउंड से लेना है, तो वो वो पल्सेस वगैरह, मेज़ बनता है, नहीं तो ये ऑयल सीड्स बनता है। अभी ऑयल सीड्स मैं एंकरेज कर रहा हूँ, वो पाम ऑयल, पाम ऑयल मैं गवर्नमेंट से फाइट कर रहा हूँ। पाम ऑयल आदमी को थोड़ा अच्छा रेट दिया तो फॉरेन कंट्री से हम ये एडिबल ऑयल इंपोर्ट करना ज़रूरत नहीं है। एडिबल ऑयल हम fifty to sixty thousand crores worth oil import कर रहा है, मगर फार्मर को थोड़ा रेट बढ़ाए तो सब इधर ही बन सकता है, फॉरेन एक्सचेंज सिक्सटी थाउजेंड करोड़ सेव कर सकता है। उसको मैं एक मशीन लेके वो कर रहा है, अभी थोड़ा बढ़ाया प्राइस। प्राइस। लाइकवाइज ये जो चावल बन रहा है वो रेट कम है, वो फाइव हंड्रेड एंड थर्टी से हम पंद्रह सौ बन गए। अभी मैं फाइट कर रहा हूँ, वो भी मैं भी मैं मैं खुद फाइट कर रहा हूँ पार्लियामेंट में, उसके बाद से वो भी सक्सेस हुआ। तो उनको फार्मर्स को या पूरा आदमी को जो भी करना है, हम पार्लियामेंट में बिल्कुल फाइट दे रहा हूँ। गांव वाले को, खेती वाले को, पुअर पीपल को, सब सब ये नॉट रिच आदमी को, ये लोगों को मैं काम कर रहा हूँ, उसके बाद से वो लव कर रहे हैं।
अपने पॉलिटिकल करियर के बारे में बताएं, कैसे आपका पॉलिटिक्स में आना हुआ और अब तक आप किन किन पदों पर रहे?
मैं जो, जो फैमिली से आया हूँ, मेरा फादर थंब इम्प्रेशन वाला, उन्होंने लिख नहीं सकता, उनका नाम भी नहीं लिख सकता, तो अनपढ़ है। तो मेरा फैमिली में बिजनेस किया हुआ जो किया नहीं, कुछ भी नहीं, एक भी नहीं किया। बिजनेस में नहीं है, पॉलिटिक्स में नहीं है, एम्प्लॉयमेंट में नहीं है, खाली पूर फार्मर है। पाँच पाँच एकड़ है हमारे को, my father time पे, वो इम्पोर्टेंट आदमी भी नहीं है। तो मैं स्टूडेंट के टाइम पे कैसा चल गया हमारे मन में, हम ऊपर आ जाएगा, बहुत अच्छा पोजीशन में आ जाएगा बोल के मैं पहले से मेरे मन में बन गया। तो मैं इंजीनियरिंग पढ़ा। इंजीनियरिंग में मैं सोचता रहता था अमेरिका जाके एमएस करके थोड़ा अच्छा जॉब में लगना बोल के। मेरा एक बार मेरा टीचर को बोला था, मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में एक मेरा लेक्चरर जर्मनी में पोस्ट ग्रेजुएशन किया, डॉक्टरेट किया हाइड्रोलिक्स में, डॉक्टर शास्त्री बोल के, पीजी शास्त्री बोल के एक आदमी। तो वो बनने के बाद जर्मनी में पीएचडी करने के बाद हमारा इंजीनियरिंग कॉलेज वारंगल में लेक्चरर बना। अगर वो नहीं बना, इंजीनियरिंग में, इंडिया में इंजीनियरिंग करके लेक्चर बना तो उनको तीन सौ रुपये तनख्वाह है। ये प्रोफेसर पीएचडी करने के बाद उनका तनख्वाह है थ्री फिफ्टी। बोले तो अमेरिका जाके पीएचडी करने के बाद फ़र्क क्या रहता है, पचास रुपये। तो ये पचास रुपये के वास्ते एमएस करके पीएचडी करके आना क्यों, उसमें नहीं है। तो हम एमएस नहीं करेंगे, हम ये पॉलिटिक्स में जाएंगे बोल के मन में लगा। तो मैं इंजीनियरिंग कॉलेज से बहुत एक्टिव हूँ, मैं engineering college students union president भी हूँ। तो मैं एक सोचा था अगर पॉलिटिक्स में गए तो पैसा होना, पैसा मेरे पास नहीं है, तो उसके वास्ते सीधा वो बिजनेस में जाके थोड़ा पैसा कमा के बाद में पॉलिटिक्स में जाएंगे बोल के सोचा। तो मैं बिजनेस में गया था, मैं एम्प्लॉयमेंट सोचा नहीं, मैं कभी भी एम्प्लॉयमेंट नहीं किया। सीधा इंजीनियरिंग कॉलेज डिग्री होने के बाद देश सब फिरा था, वो डैम्स देखा, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट्स देखा, स्ट्रेट बिजनेस में गए, वो कॉन्ट्रैक्ट बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन लिया, थोड़ा पैसा कमाया। मैं 84 में कांग्रेस पार्टी बहुत वीक है आंध्र प्रदेश में, एनटीआर बहुत टॉप में है तेलुगु देशम। तो वो टाइम पे कांग्रेस पार्टी मेरे को, मेरा मैं जबलपुर में हूँ, जबलपुर में रेवा में हूँ, रेवा में हुआ तो उन्होंने टेलीफोन करके बुलाया, आप एमएलसी को कंटेस्ट करना बोल के। एमएलसी वो मेरा जिला में प्रेसिडेंट होता है ना, गांव का प्रेसिडेंट, वो प्रेसिडेंट से बारह सौ है, बारह सौ आदमी वोटर्स है, लोकल कॉन्सेंट लोकल बोर्ड से एमएलसी बनने को हम कंटेस्ट करो बोला। मैं बोला मैं एमएलसी नहीं कंटेस्ट करूँगा, मैं एमपी बनना चाह रहा हूँ। वो बोला था नहीं नहीं कोई नहीं है कंटेस्ट करने के वास्ते कांग्रेस पार्टी तरफ से, तो आप सब लोग बोला था जिला में आप अच्छा आदमी है बोल के करने का। तो कांग्रेस पार्टी वीक है, वो कंटेस्ट करने का आदमी नहीं है। वो टाइम पे मेरे को बोला था, मैं सोचा अगर जीता नहीं जीता, मगर कांग्रेस पार्टी पूछ रहे कंटेस्ट करो बोल के, कंटेस्ट करेंगे बोल के कंटेस्ट किया था। मैं कंटेस्ट किया तो बारह सौ वोट में पाँच वोट से हार गया। पाँच वोट्स, पाँच वोट्स में भी थर्टी फाइव वोट्स वो अन्याय से दूसरा आदमी को दिया, क्यों क्योंकि गवर्नमेंट मेरा नहीं है, कांग्रेस गवर्नमेंट नहीं है, वो टीडीपी गवर्नमेंट है। तो जॉइंट कलेक्टर कलेक्टर सब लोग ऑफिसर्स तेलुगु देशम का फेवर में है, तो थर्टी फाइव इनवैलिड कर दिया, मैं पाँच वोट से हार गया। तो और छः छः महीने में इंदिरा गांधी को मार डाला, इलेक्शन आ गया, नवंबर दिसंबर अक्टूबर थर्टी फर्स्ट में मार डाला। और वो कांग्रेस पार्टी फिर बुलाया मेरे को पार्लियामेंट को कंटेस्ट करो बोल के, मैं तैयार हूँ, मैं पार्लियामेंट कंटेस्ट करने का तैयार हूँ। तो करा था, हमारा आंध्र प्रदेश में फोर्टी सीट्स है एम पीस, फोर्टी टू सीट्स में छः कांग्रेस जीता था, थर्टी सिक्स तेलुगु देशम और अदर पार्टीज। वो छः में मैं एक हूँ। वो भी छः कौन है? प्रोफेसर एन जी रंगा, मालूम है ना, बहुत बड़ा आदमी है, स्वतंत्र समर योद्धा है, नेहरू का तरीब है, लीडर है। और दूसरा Vengal Rao former chief minister, Anjaiah former chief minister, मैं चार और दो आदमी तेलंगाना से आ गया, छः। तो छः में मैं एक हूँ। तो वो टाइम पे मैं मिनिस्टर बनने का पोजीशन है। राजीव गांधी मेरे को बनने बना बनाने के वास्ते सोचा था मिनिस्टर। तो प्रेस में सब लोग सीनियर लोग रहता ना, एमपी लोकसभा में नहीं है, जो राज्यसभा में है वो एलिगेशन मार दिया, ये बच्चा बहुत छोटा है, ये पहले पंचायत प्रेसिडेंट नहीं है, ब्लॉक प्रेसिडेंट नहीं है, यूथ कांग्रेस नहीं है, कांग्रेस में नहीं है, अभी इंजीनियर है, कॉन्ट्रैक्टर है, ये सडनली वो एमपी बन गए, वो उनको कैसा मिनिस्टर बना था बोल के वो अपोजिशन लगा है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद दूरदर्शन से इस खूबसूरत बातचीत के लिए, अपना समय निकालने के लिए।
जी।
तो ये थे भारत सरकार के वस्त्र मंत्री डॉक्टर के.एस. Rao जी, जिन्होंने हमारे तमाम सवालों का जवाब दिया। अगले सप्ताह आपसे फिर मुलाकात होगी ठीक इसी समय आपके अपने लोकप्रिय कार्यक्रम एक मुलाकात में। तब तक नमस्कार।